Good morning students, I am Aarti and I heartily welcome you all to my YouTube channel Arti Education World. My dear students, आज की इस वीडियो में हम आपकी इंग्लिश की class 10th की worksheet नंबर 67 पढ़ेंगे, जिसकी डेट है 17th of January 2022। My dear students, name of the student में आप अपना नाम लिखेंगे, name of the class teacher में आपको अपने क्लास टीचर का नाम लिखना है या फिर अपने सब्जेक्ट टीचर का नाम अगर आपको स्कूल में सब्जेक्ट टीचर लिखने को बोला गया है। चलिए, जो आज की आपकी worksheet आई है, जो आपका चैप्टर है आपकी बुक में, फर्स्ट फ्लाइट बुक में द प्रपोजल, उससे आई है। अब इसमें आपको एक एक्सट्रैक्ट दिया गया है और उसको पढ़ के आपको क्वेश्चंस के आंसर्स देने हैं। देखिए, इस तरीके से कुछ आपकी worksheet आई है। Read the extract given, given extract को पढ़ना है और आंसर करना है इन क्वेश्चंस को जो नीचे दिए गए हैं। चलिए, let's start the worksheet. Read the, uh, the reception starts with toast to the couple. जो रिसेप्शन शुरू होता है, ये वेडिंग रिसेप्शन की बात हो रही है। वेडिंग का मतलब मैरिज का रिसेप्शन होता है, उसकी बात हो रही है कि रिसेप्शन जो समारोह शुरू होता है, toast to the couple, couple को टोस्ट दिए जाते हैं। अब wedding toast is a custom, और वेडिंग टोस्ट क्या होती है, एक कस्टम होती है, एक रीति होती है, एक रीति रिवाज है वहाँ का, वेयर अ क्लोज फ्रेंड और relative of the groom और bride says a few words to wish the couple. जहाँ पे क्या होता है वेडिंग टोस्ट में, जो वेडिंग टोस्ट एक सेरेमनी का नाम है, जिसमें एक, एक कस्टम का नाम है, एक रीति का नाम है, जिसमें एक क्लोज फ्रेंड हो या तो या कोई संबंधी हो, किसका, ग्रूम यानी कि जो दूल्हा होता है उसका कोई स-, पक्का दोस्त या फिर कोई संबंधी, और द ब्राइड सेज या फिर ब्राइड यानी कि दुल्हन कुछ शब्द कहती है विश द कपल, मतलब उसको, मतलब दूल्हा, दूल्हा या दुल्हन को विश करने के लिए कुछ कहते हैं कि मतलब उनके विशिंग के लिए भाई तुम्हारी शादी अच्छी रहे, तो कोई भी क्लोज फ्रेंड कह सकता है, या तो दूल्हे की तरफ से होता है, या तो उसका दोस्त या कोई संबंधी, उनको कुछ वर्ड्स कहते हैं इस वेडिंग टोस्ट फंक्शन में। Then everyone raises their glass of wine, और फिर सब लोग अपने जो वाइन यानी कि शराब के जो ग्लास है उसको उठाते हैं and drink it up at the same moment, और उसी टाइम पी जाते हैं। आपको पता है ना, सारे ग्लास उठाते हैं, चीयर्स करते हैं और पी जाते हैं, तो चीयर करके पी जाते हैं। इसी तरीके का ये कुछ है। और पहले उनको विश करते हैं, भाई तुम्हारी शादी अच्छे से रहे, कोई एक बोल देता है और सब सुनते हैं उसको। The groom is then asked to kiss the bride, फिर ग्रूम को बोला जाता है कि जो दुल्हन है उसको वो किस करे। आफ्टर न्यू टोस्ट, और जब कुछ नए टोस्ट आ जाते हैं, टोस्ट जो होते हैं, जो खाते हैं होंगे आप लोग टोस्ट, उन्हीं की बात हो रही है। People start eating and drinking, लोग शुरू कर देते हैं खाना पीना, एंड जनरली हैव फन, और खूब मज़ा करते हैं। सब साधारणतः क्या करते हैं, मज-, मज़ा करते हैं।
आफ्टर सम टाइम, कुछ टाइम के बाद द ब्राइड्स गेट स्टोलन, और जो दुल्हन होती है उसको चुरा लिया जाता है, मतलब उसको चोरी कर लिया जाता है। सी डिसअपियर्ड, डिसअपियर्स, वो डिसअपियर होता है, वो वहाँ से गायब हो जाती है। And when the groom start looking for her, और जब दूल्हा उसको देखने लगता है कि कहाँ गई कहाँ गई, इस तरीके से लुकिंग फॉर हर मतलब जो उसकी सर्च करने लगता है, he is asked to pay a fee, उसको बोला जाता है कि इसके लिए तुम एक फ़ीस दो, मतलब इसके लिए पैसे दो। यूजुअली साधारणतया it is his friend who steal the bride, और जनरली कौन होता है, उसके फ्रेंड ही होते हैं, जो ग्रूम होता है, जो मतलब दूल्हा है उसके दोस्त हैं, वो चुरा लेते हैं। Then there are bride's friend, और फिर यहाँ पे ब्राइड के दोस्त होते हैं। They steal the bride's shoes, वो ब्राइड के जूते चुरा लेते हैं। The groom must pay money for the shoe too, और जो दूल्हा होता है वो अच्छे से लुटता है बच्चों, उसको उसको उसके लिए भी पैसे देने पड़ते हैं जो ब्राइड के। जैसे हमारे यहाँ होता है, आपने देखा होगा जूते चुराई की रस्म होती है, दूल्हे के जूते चुराए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है, दुल्हन के जूते चुराए जाते हैं। The guest enjoy watching tussles and continue partying, और जो गेस्ट होते हैं वो इन सब चीज़ों को देखते रहते हैं और पार्टी को एंजॉय करते रहते हैं। ये सब चीज़ें जो हो रही हैं चारों तरफ इनको अच्छे से देखते हैं और पार्टी को एंजॉय करते हैं। तो देखिए कितना अच्छा सा हमने ये चार पांच लाइनें पढ़ी। अब इसको हम आंसर कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है किस, what is the extract about. तो ये सारे के सारे क्वेश्चन जितने भी दिए गए हैं मैं आपको बताती हूँ कैसे करने। देखिए पहला क्वेश्चन है what is the extract about. जो एक्सट्रैक्ट है जो हमने ऊपर पढ़ा ये किसके बारे में है, तो the extract is about the wedding ceremony and rituals. मैं ये जो एक्सट्रैक्ट है वो वेडिंग सेरेमनी, जो वेडिंग के रिसेप्शन है, सेरेमनी है, उसके बारे में है, और जो वहाँ पे जो संस्कार होते हैं, वहाँ पे जो कस्टम्स होती हैं, रिचुअल्स होते हैं, उसके बारे में। Who is being wish during the toast, और जब ये वेडिंग टोस्ट होता है किसको विश करा जाता है, तो किसको विश करता है, ब्राइड और ग्रूम को। कौन विश करता है कि कोई भी जो ग्रूम्स का या तो क्लोज फ्रेंड या फिर कोई रिलेटिव, लेकिन किन दोनों को, जो कपल होता है, या तो आप कपल लिख सकते हैं या ब्राइड और ग्रूम को क्या करते हैं, विश करते हैं। चलिए, हु स्टील्स द ब्राइड, और ब्राइड को कौन चोरी कर लेता है, groom's friend has stolen the bride. Groom के जो, जो दोस्त हैं, जो ग्रूम के दोस्त हैं, वो स्टोल कर लेते हैं किसको, ब्राइड को, दुल्हन को। What is to be done to get the bride shoe back, जो ब्राइड हैं उसके जूतों को वापस लेने के लिए क्या करते हैं, groom has to pay money, है ना, ग्रूम को पैसा देना पड़ता है उस ब्राइड के शूज़ को वापस लेने के लिए। तो इसका आंसर आप इस तरीके से करेंगे। चलिए आगे देखते हैं, आगे भी कुछ क्वेश्चंस हैं उनके आंसर करते हैं। The word proposal has several meanings. जो ये शब्द है ना प्रपोजल यानी कि प्रस्ताव, इसके बहुत सारे, सेवरल का मतलब होता है मैनी, बहुत सारे मीनिंग्स होते हैं। सम आर गिवन हियर, कुछ यहाँ पे दिए गए हैं। Use the word proposal in these three context. हमें जो प्रपोजल वर्ड है, जो जो इंग्लिश का वर्ड प्रपोजल यानी कि प्रस्ताव है, इसी कॉन्टेक्स्ट में, इसी के संदर्भ में हमें यूज़ करना है by creating sentence of your own, और ख़ुद से हमें सेंटेंस बनाना है, ठीक है। तो देखिए पहला इन्होंने कॉन्टेक्स्ट क्या दिया है, पहला संदर्भ क्या दिया है कि प्रपोजल को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। अ सजेशन, प्लान और एक्शन फॉर डूइंग समथिंग। एक कोई ऐसा सजेशन, कोई एडवाइस यानी कि या फिर कोई ऐसी योजना या ऐसा काम कुछ करने के लिए, तो हम इसे कैसे कर, अ, कैसे बना सकते हैं, यहाँ पे प्रपोजल का यूज़ कैसे कर सकते हैं। The committee is reviewing, reviewing the proposal for the new restaurant, क्योंकि ये प्लान कर रहे हैं, ये सजेस्ट कर रहे हैं कि एक कुछ एक्शन करने वाले हैं, कुछ काम करने वाले हैं, तो हमने यहाँ पे प्रपोजल को इस तरीके से इस सेंटेंस में यूज़ कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं किस तरीके से हम प्रपोजल का यूज़ कर लेते हैं। An offer for a possible business association, जब हम एक कोई बिजनेस एसोसिएशन किसी से करनी हो, कोई सी बिजनेस पर्पस, पर्पस से कोई प्रपोजल रखते हैं तो वहाँ पे भी प्रपोजल यूज़ होता है। जैसे कि management committee of Samsung have a proposal to mingle with ten smaller group of companies. तो जो मैनेज, जो मैनेजमेंट कंपनी है सैमसंग की, उन्होंने एक प्रपोजल रखा है कि जो दस छोटी छोटी सी कंपनी है उनको अपने में मिक्स करने का। तो ठीक है, ये बिजनेस के लिए हो गया है क्योंकि वो बिजनेस करना चाहते हैं, बड़ा करने चाहते हैं, उससे रिलेटेड है। The act of asking someone's hand in marriage, किसी का हाथ मांगना शादी के लिए, यानी कि किसी के शादी का प्रस्ताव रखना। तो इस तरीके से आप कुछ भी बना सकते हैं, छोटा मोटा सा कैसे भी, जैसे समझाने के लिए मैंने आपके लिए ये बनाया है। It is the best proposal for Radha to a gentleman working in a multinational company. Radha के लिए सबसे अच्छा प्रपोजल है कि एक ऐसा सज्जन पुरुष जो एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करता है, मतलब सज्जन भी है, अच्छा भी है, आदतें भी अच्छी हैं और कमाता भी खूब है, मल्टीनेशनल कंपनी में काम करता है। तो बच्चों ये आपकी आज की worksheet कंप्लीट होती है। होपफुली आपको वीडियो से बहुत हेल्प मिली होगी। तो बच्चों अगर आपको अच्छी लगती है मेरी worksheet, मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आता है, please do like, subscribe and share. Thank you students, and don't forget to drop a lovely comment in the comment section. Thank you students, have a good day.